Hello everyone, myself Dr. Manju Meena, Assistant Professor in Chemistry from Government College Kota. आज हम Carbohydrates के अंतर्गत ग्लूकोज का मैनोज में परिवर्तन सर्वप्रथम देखेंगे। Conversion of glucose into mannose. तो ग्लूकोज का मैनोज में परिवर्तन हम दो मेथड से कर सकते हैं। पहला मेथड है एपिमराइजेशन और सेकंड मेथड है लोब्री डी वाइन एंकेस्टाइन पुनर्विन्यास। तो सबसे पहले हम देखेंगे एपिमराइजेशन। एपीमर किसे कहते हैं? तो एपीमर जिन दो समावयवों के सी टू परमाणु का विन्यास विपरीत हो उन्हें क्या कहते हैं हम? एपीमर कहते हैं। किन्हीं दो एपीमरों के अंतः परिवर्तन की जो क्रिया होती है उसे हम कहते हैं एपीमरीकरण या एपीमराइजेशन। जैसे डी ग्लूकोज व डी मैनोज के द्वितीय कार्बन परमाणु के विन्यास विपरीत होते हैं, अतः ये दोनों परस्पर एक दूसरे के क्या कहलाते हैं? एपीमर। ग्लूकोज से मैनोज अथवा मैनोज से ग्लूकोज में परिवर्तन की क्रिया को क्या कहेंगे? एपीमराइजेशन। ग्लूकोज को मैनोज में अथवा मैनोज को ग्लूकोज में परिवर्तित करने के लिए अभिक्रियाओं की एक श्रृंखला संपन्न करते हैं। सर्वप्रथम क्या करते हैं, इन्हें ब्रोमीन जल से ऑक्सीकृत करके मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों में परिवर्तित किया जाता है। इन अम्लों को जब पिरीडीन के साथ गर्म किया जाता है तो ये एक दूसरे में अंतः परिवर्तित हो जाते हैं, जिन्हें गर्म करने के बाद हम अपचयित करके इच्छित यौगिक प्राप्त कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सर्वप्रथम हम देखेंगे डी ग्लूकोज से डी मैनोज किस प्रकार से कन्वर्ट होता है। तो ये है डी ग्लूकोज, इसका ये सी टू कार्बन है जिसमें कि ओ एच हमें राइट हैंड साइड दिखाई दे रहा है। तो इसको जब हम ब्रोमीन वाटर के अंदर ऑक्सीकृत करवाते हैं तो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? ग्लूकोनिक अम्ल। अब हम इसकी पिरीडीन डालते हैं तो ये वाला एच यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा? डबल बॉन्ड। इसको बोलते हैं इनोल मध्यवर्ती। फिर वापस से पिरीडीन से करते हैं तो ये वाला बॉन्ड टूटेगा और एच यहाँ आ जाएगा। इसको बोलते हैं मैनोनिक अम्ल। फिर जब हम इसको गर्म करेंगे तो यहाँ से क्या होगा, एक एच टू ओ मॉलिक्यूल निकल जाएगा और किस में कन्वर्ट हो जाता है ये? गामा लैक्टोन में। गामा लैक्टोन का यदि हम रिडक्शन करवाते हैं तो वापस से क्या किसमें कन्वर्ट हो जाता है? डी मैनोज में। तो हम देखें डी ग्लूकोज में सेकंड नंबर के कार्बन पे O H right hand side है, जबकि डी मैनोज में ओ एच लेफ्ट साइड है। इस कारण से ये दोनों एक दूसरे के क्या है? एपीमर।
नेक्स्ट मेथड है लोब्री डी ब्राइन वॉन एंकेनस्टाइन पुनर्विन्यास। जब शर्कराओं को सांद्र क्षारों के साथ गर्म किया जाता है तो वे फॉर्मेल्डिहाइड, हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड एवं अन्य निम्न कोटि की शर्कराओं में विघटित होकर पीले या भूरे रंग का विलयन बना लेते हैं। किंतु यदि इन्हें तनु क्षारों के साथ अथवा एमीन के साथ गर्म किया जाए तो ये समावयवित होकर एल्डोज, कीटोज व अन्य एपिमर का एक साम्य मिश्रण बनाते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम ग्लूकोज अथवा फ्रक्टोज अथवा मैनोज किसी एक को लेकर तनु क्षार के साथ गर्म करें तो हमें तीनों का साम्य मिश्रण प्राप्त होगा। जैसे डी ग्लूकोज है, क्षार के प्रेजेंस में गर्म करें तो डी मैनोज में, डी मैनोज फिर डी फ्रक्टोज में। इस प्रकार से तीनों का एक साम्य मिश्रण प्राप्त होता है। तो इस प्रक्रिया को हम Lowry de Bruyn von Ankenstein पुनर्विन्यास और इसकी क्रियाविधि ईन डायोल के माध्यम से संपन्न होती है। किस प्रकार से होती है? ये ग्लूकोज है जिसमें कि एक एल्डिहाइड समूह है। क्षार के प्रेजेंस में क्या होगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा तो यहाँ डबल आ जाएगा, ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ ओ OH। अब यदि हम देखें कि मैनोज किस प्रकार से बनेगा तो मैनोज को हम यहाँ पर सेकंड नंबर से प्रदर्शित कर रहे हैं। तो जो ये ओ OH है, ये वाला यहाँ आएगा, यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा और ये वाला बॉन्ड यहाँ से टूटेगा। तो इससे क्या होगा, यहाँ तो क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा और यहाँ H sorry C double bond आ गया यहाँ पर और ये हो गया और यहाँ पर ओ एच एच, तो इस प्रकार से मैनोज में कन्वर्ट हो जाएगा। और यदि ये वाला बॉन्ड यहाँ हो तो यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा और ये वाला यहाँ बॉन्ड ब्रेक होगा, तो यहाँ पर क्या कन्वर्ट हो जाएगा, ये फ्रक्टोज में। तो इस प्रकार से क्षार के प्रेजेंस में ग्लूकोज, मैनोज और फ्रक्टोज का एक साम्य मिश्रण हमें प्राप्त होता है। नेक्स्ट देखेंगे हम मोनोसैकेराइडों की विवृत श्रृंखला संरचना के दोष, drawbacks of open chain structure of monosaccharides. Glucose की विवृत श्रृंखला के आधार पर इसके निम्न गुणों की व्याख्या संभव नहीं है कि ग्लूकोज सिर्फ अभिकर्मक को गुलाबी नहीं करता है, यह सोडियम बाइसल्फाइड के साथ योगात्मक भी नहीं बनाता। ग्लूकोज के दो प्रकार के रूपों में पाया जाता है। यदि हम इसका क्रिस्टलाइजेशन करें, जल व अल्कोहल मिश्रण के साथ करवाया जाता है, तो जो ग्लूकोज प्राप्त होता है उसका गलनांक कितना होता है, 146 डिग्री सेंटीग्रेड। जबकि पिरिडीन से क्रिस्टलन करवाएं तो ग्लूकोज का गलनांक आता है 148 से 150 डिग्री सेंटीग्रेड।
इन दोनों प्रकाशीय, इन दोनों के प्रकाशीय गुण भी अलग-अलग होते हैं। प्रथम वाले का प्लस एक सौ बारह डिग्री व द्वितीय वाले का प्लस उन्नीस डिग्री। इन्हें हम क्रमशः अल्फा व बीटा ग्लूकोज के नाम से जानते हैं। ग्लूकोज को एच सी एल की उपस्थिति में मेथेनॉल के साथ गर्म करने पर दो समावयवी मैथिल ग्लूकोसाइड के प्राप्त होते हैं। फिफ्थ है इसका परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन, म्यूटा रोटेशन। तो ग्लूकोज का परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन प्रदर्शित करता है। जब किसी पदार्थ के ध्रुवण घूर्णन के मान में समय के साथ कोई परिवर्तन होता है, अर्थात किसी पदार्थ के ध्रुवण घूर्णन का मान यदि समय के साथ क्या घटे या बढ़ता है, तो पदार्थ के इस गुण को हम परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन या म्यूटा रोटेशन कहते हैं। अन्य कई कार्बोहाइड्रेटों के समान ग्लूकोज में भी यह गुण पाया जाता है। यदि हम अल्फा ग्लूकोज के ताज़ा बने हुए विलयन का विशिष्ट घूर्णन ज्ञात करें तो वह प्लस एक सौ बीस, एक सौ बारह डिग्री आता है। यदि इस विलयन को रख दिया जाए तो इसके विशिष्ट घूर्णन के मान में धीरे-धीरे कमी आती जाती है और अंत में प्लस बावन डिग्री पर यह मान स्थिर हो जाता है। इसी प्रकार से यदि हम बीटा ग्लूकोज के ताज़ा विलयन जो है उसका विशिष्ट घूर्णन का मान ज्ञात करें तो वो प्लस उन्नीस डिग्री आता है, किंतु समय के साथ ये मान बढ़ता बढ़ता अंत में प्लस बावन डिग्री पर आकर स्थिर हो जाता है। तो ये उपयुक्त में से कोई भी गुण हम ग्लूकोज की ओपन चैन या विवृत श्रृंखला वाली संरचना से नहीं समझा सकते। अतः टोलेन ने इसकी चक्रीय संरचना का सुझाव दिया। ग्लूकोज के बाद ही फ्रक्टोज, मैनोज आदि मोनोसेकेराइड भी सिर्फ अभिकर्मक को गुलाबी नहीं करते। सोडियम बाइसल्फाइड के साथ योगात्मक अभिक्रिया नहीं दर्शाते, परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन पर प्रदर्शित करते हैं। तो इन सब के लिए चक्रीय संरचना का सुझाव दिया गया। वस्तुतः क्या होता है कि समस्त मोनोसेकेराइडों में कार्बोनिल यौगिकों के साथ कुछ हाइड्रोक्सी समूह होते हैं। हम जानते हैं कि कार्बोनिल समूह युक्त यौगिक एल्डिहाइड एवं कीटोन एल्कोहलों के साथ कौन सी क्रिया करते हैं? नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया करके हेमी एसिटाइल या हेमी कीटेल का निर्माण करते हैं, जो कि एक एल्कोहल अणु से और क्रिया करके एसिटाइल या कीटेल का निर्माण करते हैं। ये है एल्डिहाइड और एल्कोहल। तो ये आपस में रिएक्ट करके किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? हेमी एसिटाइल में। फिर एक और एल्कोहल से क्रिया करके यहाँ से एच टू निकल जाएगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? एसिटाइल में। इसी प्रकार से कीटोन अल्कोहल से क्रिया करेंगे तो सर्वप्रथम किसमें कन्वर्ट होंगे, ओ एच और यहाँ ओ आर, तो हेमीकीटल। फिर एक अल्कोहल अणु से क्रिया करेंगे तो यहाँ से एच टू ओ निकल जाएगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कीटैल में। अतः मोनोसेकेराइड अणुओं में विद्यमान कार्बोनिल समूह एवं हाइड्रोक्सी समूह परस्पर अंतःअणुक इंट्रामोलिकुलर क्रिया करके चक्रीय संरचना युक्त हेमी एसिटैल अथवा हेमीकीटैल बनाते हैं। चूँकि हेमी एसिटैल अथवा हेमीकीटैल के निर्माण में एक सममित कार्बन परमाणु का परिवर्तन किसमें होता है, असममित कार्बन परमाणु में। अतः दो समावयवी संरचना का युग्म बनने की संभावना होती है, जिन्हें कि हम एनोमर कहते हैं। जैसे ग्लूकोज से निम्न प्रकार से अल्फा व बीटा दो एनोमरिक रूपों में परिवर्तित होता है। ये क्या है, अल्फा ग्लूकोज। तो अब ये किस प्रकार से कन्वर्ट होगा, यहाँ जब हम इसको गर्म करेंगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये वाला क्या है अपना ग्लूकोज। तो ग्लूकोज में जो फिफ्थ नंबर का कार्बन है और फर्स्ट नंबर का कार्बन है यहाँ और यहाँ पर, तो जब इसको हम गर्म करते हैं तो ये किसमें कर, यहाँ से ये बॉन्ड यहाँ टूटेगा तो यहाँ ओ एच आ जाएगा और ये वाला यहाँ पर बंध बना लेगा। तो यहाँ ये है बीटा ग्लूकोज, क्योंकि जो ये वाला कार्बन है इसमें ओ एच इधर की तरफ है, जबकि अल्फा ग्लूकोज में O H right hand side है। तो इस प्रकार से ये अल्फा और ग्लूकोज चक्रीय संरचनाओं में पाए जाते हैं। तो इन चक्रीय संरचनाओं के आधार पर हम ग्लूकोज के समस्त गुणों की व्याख्या को समझा सकते हैं। ग्लूकोज सिर्फ अभिकर्मक को गुलाबी नहीं करता, वह सोडियम बाइसल्फाइट के साथ योगात्पाद उत्पाद नहीं बनाता है, क्योंकि ग्लूकोज की जो चक्रीय संरचना है उसमें कि सी एच ओ समूह नहीं है। जैसे कि हम यहाँ देखें, ये इसकी चक्रीय संरचना है तो यहाँ सी एच ओ समूह प्रेजेंट नहीं है। इसीलिए क्या होता है, ग्लूकोज सिर्फ अभिकर्मक व सोडियम बाइसल्फाइट के साथ योगात्पाद नहीं बनाता। अब प्रश्न उठता है कि जब ग्लूकोज में सी एच ओ समूह नहीं है तो ये फेलिंग विलयन है, टोलेन अभिकर्मक है, एच सी एन है इत्यादि के साथ अभिक्रिया क्यों देता है? तो इसका कारण क्या है कि ग्लूकोज की यह वलीय संरचना बहुत अधिक स्थायी नहीं होती है। अतः तीव्र अभिकर्मक जैसे कि फेलिंग विलयन है, एच सी एन है आदि इसी की वलय को तोड़कर विवृत श्रृंखला का यौगिक बना देते हैं, जिसमें कि क्या उपस्थित होता है, मुक्त सी एच ओ समूह।
लेकिन दुर्बल अभिकर्मक जैसे सिर्फ अभिकर्मक आदि इसकी वलय तोड़ने में क्या होते हैं, असमर्थ होते हैं, अतः कोई भी अभिक्रिया नहीं देते। अब है, जैसा कि हम प्रीवियस स्लाइड में कह चुके हैं कि हेमी एसिटाइल संरचना बनने में दो प्रकार के समावयवों के बनने की संभावना है, इसलिए ग्लूकोज क्या होता है, दो एनोमेरिक रूपों में पाया जाता है। थर्ड पॉइंट है, चूँकि ग्लूकोज में दो एनामेरिक रूपों में पाया जाता है, अतः इसके दो प्रकार के क्या बनते हैं, मैथिल ग्लूकोसाइड बनते हैं। फोर्थ है, ग्लूकोज का जलीय विलयन परिवर्ती ध्रुवण गुण प्रदर्शित करता है, क्योंकि जलीय विलयन में ग्लूकोज के अणु चाहे वो अल्फा एनोमर हों या बीटा, वे विवृत श्रृंखलीय संरचना के माध्यम से एक दूसरे में परिवर्तित होते रहते हैं। क्योंकि यह अभिक्रिया कैसी होती है, रिवर्सिबल या उत्क्रमणीय होती है, अतः कुछ समय पश्चात एक साम्य या इक्विलिब्रियम स्थापित हो जाता है। इसी साम्य मिश्रण का विशिष्ट घूर्णन कितना होता है, प्लस बावन डिग्री। और यही कारण है कि चाहे हम अल्फा ग्लूकोज से प्रारंभ करें या बीटा ग्लूकोज से, विशिष्ट घूर्णन प्लस बावन डिग्री पर आकर स्थिर हो जाता है। अल्फा ग्लूकोज है, इसका विशिष्ट घूर्णन का मान कितना है, 112 डिग्री, लेकिन ये साम्य अवस्था में किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ग्लूकोज में, जिसके कि प्लस बावन डिग्री है। इसी प्रकार से बीटा ग्लूकोज है, जिसका कि विवृत विशिष्ट घूर्णन कितना होता है, प्लस उन्नीस डिग्री, और साम्य अवस्था में ये धीरे धीरे बढ़कर कितना हो जाता है, प्लस बावन डिग्री। इस प्रकार से ये साम्य अवस्था के अंदर आके स्थिर हो जाता है। साम्य अवस्था में मिश्रण का विशिष्ट घूर्णन बावन डिग्री है, दर्शाता है कि मिश्रण में बीटा ग्लूकोज की मात्रा अल्फा ग्लूकोज के बिल्कुल बराबर नहीं है, बल्कि कुछ अधिक है। इसका कारण क्या है कि अल्फा ग्लूकोज में सी वन व सी टू के ओ एस समूह अणु के एक ही तरफ है, जिससे कि उसमें क्या प्रभाव पड़ेगा, स्टेरिक प्रभाव, और उस कारण से अणु क्या हो जाएगा, थोड़ा कम स्थायी हो जाएगा। जबकि बीटा ग्लूकोज में दोनों ओ एस समूह विपरीत होने के कारण इसका स्थायित्व बढ़ जाता है, जिससे कि साम्य मिश्रण में बीटा ग्लूकोज की मात्रा अल्फा ग्लूकोज से लगभग तिरसठ कुछ ज़्यादा, लगभग कितनी हो जाती है, तिरसठ पॉइंट सेवन परसेंट हो जाती है। जैसे हम इसमें देखें, ये क्या है, अल्फा ग्लूकोज, तो इसमें क्या हो रहा है, जो दोनों समूह किधर आ रहे हैं, एक तरफ आ रहे हैं, तो इसमें क्या होगा, स्टेरिक हिंड्रेंस, और यहाँ ये अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे हैं, इसलिए स्टेरिक हिंड्रेंस कम होता है। इस कारण से हम कह सकते हैं कि बीटा ग्लूकोज की जो मात्रा है अल्फा ग्लूकोज से अधिक होती है, और कितने पे आके लगभग स्थिर होती है, 63.7%। तो हम ग्लूकोज की विवृत श्रृंखला एवं चक्रीय संरचना के आधार पर इसके विभिन्न गुणों की हम आसानी से व्याख्या कर सकते हैं कि किस प्रकार से ये विवृत श्रृंखला में पाया जाता है और किस प्रकार से ये वलय संरचना में पाया जाता है और इसके अंदर जो इसके गुण हैं वो इनके आधार पर हम आसानी से समझ सकते हैं। Thank you.